अपरादी विकरम बराड को गिरफतार किया गया है पट्याला जेल से प्रोडक्शन वारंट पर पुलिस ने गिरफतार किया है कडी सुरक्षा के बीच आज आरोपी को पेश किया जाएगा न्यायाले में डखैती के एक मामले में विकरम बराड आरोपी था करीब दो साल पहले जोयलेस की दुकान पर डकैती हुई थी अभिनेता सल्मान खान को जान से मारने की भी ये आरोपी धमकी दे चुका है लॉरिस विश्णोई गैंग से जुड़ा हुआ है ये आरोपी विक्रम बराड जिसका नाम बताया जा रहा है बराड के खिलाफ राजिस्थान के अलावा कई राजियों में दो दर्जन से भी जादा मामले दर्ज हैं अब ठाने के बाहर लगाए गए हैं हत्यार लेस स्पेशल कमांडो क्योंकि विक्रम बराड जिस थाने में हैं वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्ता को पुक्ता किया गया है बराड के खिलाफ कई राजियों में आपरादिक मामले दर्ज हैं बराड के खिलाब राजिस्तान के अलावा कई राजियों में दो धर्जन से भी जादा मामले दर्ज है ठाने के बाहर अभी फिलाल हत्यार लेस स्पेशल कमांडो लगाए गए हैं और पुक्ता सुरक्षा के इंतजाम कडी निगरानी जैपूर के चोमू से एक हवर आ रही है कि कुक्यात अपरादी विक्रम बराड को गिरफतार कर लिया गया है पट्याला जेल से प्रोडक्शन बॉरंट पर इसे लिया गया है कुख्यात अपरादी विक्रम बराड गिरफतार कुख्यात गैंग्स्टर आनन दपाल का भी ये आरोपी करीबी रह चुका है लॉरेंस इसोई गैंग से जुड़ा हुआ था बराड पट्याला जेल से प्रोडक्शन बॉरंट पर गिरफतार किया गया है बराड को और जिस जेल में विक्रम बराड को रखा गया है उस जेल के बाहर स्पेशल कमांडोज लगाए गए है हत्यार लेस कमांडोज यहाँ पर लगाए गए है कडी सुरक्शा के बीच अभी फिलाल विक्रम बराड से पुस्ताज भी होगी आपको बता दे फिरौती के लगातार आये मामलों में विक्रम बराड का मामला सामने आया था विक्रम बराड का नाम सामने आया था और दूर दराज देशों से फोन कॉल के माध्यम से विक्रम बराड कई बिजनिसमेन को फोन करके धमका चुका है उनसे फिरोती मांग चुका है और अपना डर इस आरोपी ने लगातार कई तरीके की वारदातों में शामिल रहने की वज़े से बनाया जिसकी वज़े से कई लोग दरे भी और अभी फिलाल पटियाला जेल से प्रोडक्शन वारंट पर इसे लाया गया है कुक्यात अपरादी विक्रम बराड को गिरफ्तार कर लिया गया है बराड के खिलाफ राजिस्तान समेट कई राजियों में दो दर्जन से जादा मामले दर्ज हैं राजिस्तान का नामी गैंक्स्टर है विक्रम बराड फिरोथी के कई मामलों में इन्वाल्व रहा है